आज गूगल स्काइचप में हम बात करेंगे कि अंदर जो हमने दिवार क्रेट की थी यहां पर दिवार जो बना रहे है कीचन है ठीक है जो दो रूम है और यह जो अटैज बात रूम है साथ के साथ ठीक है इनके अंदर हम रूम जो गेट या ठीक है वो कैसे दरुआजेख क्रिक हैं सबसे पहले हम धृक या तो हम इशाई drained या अंदर की दरफ से ले या बाहर की दरेब कि कहीं से भी हम measurement मेजर्मेंट लेघर कते हैं सबसे पहले हम जो height हमाई ठीक है वो को डिशाइड करेंगी हम किस टाइप के दरवाजे चाहिए ठीक है जो हमारे रूम है उसकी विट है लैंद सोरी वह वारा पिट है ठीक है यहां पर हम सर्फेस सेव्स की जो पहले ठीक है बोलेते हैं हमें लगाना है यह साथ फिट के उपर ठीक है देख लेते हैं लाइन जो है इसके साथ है पैरलेल ठीक है उसके बाद हम इस दिवार से है एक दो इंच का यहां तीन इश कए स्पेस देना चाहते हैं यहां से फिट से म्य मैं ऊपर जो है है एक फिट का है यह अंध्रा इंच का जो हlles वह एक और दिवा देता हूं ठीए अब देखिए जो मैंने बनाए है जो काइड लाइन ये मैंने किसली बनाए है मैं भी आपको बताने जराओ ठीए तो देखिए है चार फीट के ओपर है ठीक है यहां से हम चार फिट के ओपर एक ठीक है भी हां से एक चार फिट तो तो जो पिद पर शुक्तिमेक यहां पर मैं जो दरुआ जब लगां ओपर रोशन प्रेस्ट सबसे पहले मैं यहां पर एक रेक्टेंगल ड्रों करता हूं ठीक इसमें यह रोशन ठीक है पहले मैं इसको जो रेक्टेंगल है हमारा देखते हैं कि इसके विल्कुल नहीं हुआ ही देखिए दिवारे यह जो हमारी खड़ी रेखाए हैं इस दिवारों से दूर है तो चली हम इनको रिमोग करके एक बार फिर से तो यह चीजें भी आपको ध् बना गैप है अब जो गाइड लेंगे जो मैंने टिक वेंटिलेटर बना है वह यहां से काफी दूर है तो मैं इनको एक बार फिर से यह वाला जो है इनको मैं रिमोग कर देता हूं टिक गाइडलाइन्स यह लाइन्स टिक है इनको क्योंकि मुझे इनके पैरलल दिवार के उपर जो है बनाना क्योंकि यह दिवार से काफी दूर है ठीक है तो चलिए यहां से हम यहां से लेते हैं अब पहले हम इसको चार फीटी करेंगे उसके बाद हम इसको चैक कहीं दिवार से कितनी दूर है ठीक है लगवख यह तो काफी दूर यह करनू करते हैं कि हम एक बाव फिस से कोशिज करते हैं यहां से अगर कि अगर कि अगर को अंदर की तरह से लेते हैं यहां से इनका मेजर्मेंट करते हैं ठीक है यहां पर हम टेप मैजर टूल से जो है हम चारफिट यहां से मैं एक साथ फिट पर कर रहा हूं ठीक है साइध में थिन इंच का जो था दो घ्रिया था यहां से मैं कि अगराएंन्ट का फिट या ठीक है तो यह होगी अभी पर चैक कर लेते हैं कि यह एक दम तक तो यह ठीक है क्योंकि यह सही लाइन के साथ है ठीक है अब मैं यहां से जो मेरा सेकंड है रूम है वहां से इसको जिद दिवारे हैं वो क्रेट कर लेते हैं यहां से हम चार फिट ओ सुरी दाओ कि मैंसे यहां से इसे में देता हूं चार फिट चार फिट फिर यहां से चार फिट तो यह ठीक है यहां से मैं जो है रेक्टेंगल के तो इंदर वाज़ा करेंगे और फिर से रेक्टेंगल यहां से फिर से मैं एक और रेक्टेंगल ड्रो करता हूं ठीक है यहां पर चले दोस्तों यह तो हो गया मेरा जो था एक रूम का ठीक है और यहां से मैं फिर से एक रेक्टेंगल फिर से ड्रो करता हूं कि जाब लाल मार्क आए वहां से आप शुरू कर सकते हैं यहां से मैं तो यह देखिए अभी हमारे पास जो है दर्वाजों का जो साइज है वो त्यार है अंदर की तरफ से हमने लिए बाहर से भी अब लेस्क ने मैंने भी अंदर से लिए ठीक है तो अब अब हैं आपको दिखाता हूं कि इनको बाहर जो यह जगाए इनको स्पेस खाली कैसे करना होता ठीक है इस परेश है ठीक तो चलिए पूर्समाड लेते हैं यहां से इसको ठीक है है यहां से इसको हम। तो पूसबोर क्माड常 का आट आई अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ हमारा जो दर्वाजे थे वह बिल्कुल एक चीद में ठीक है तो यह रहा हमारा जो दर्वाजा ठीक है दोस्तो रोसंदान के साथ हमने यहां पर जो दो रूम में यहां पर बना दिए ठीक है अब आप चाहें तो इसके अंदर यहां पर यहां पर यहां पर आप यह जो है मैंने गाइड लाइन देदी इसकी सीध में की लाइन यह कहां पर एटीए पर-फैल से मैं इसको एक बार रिमो कर देता हूं फिर से यह को मैजर करते हैं यहांसे कितना इसकी जो फिड़त है यहां पर दस है तो मैं यहां पर पे पांच फिट फिसे एक लेंड़ में तो ठीक है मचाते हूं यहां से है है दुआ इंच ठीक है है तो इंच फिर एक औbenगा यहां पर मैं लेता हूं यहां से को झॉति यहां यहां पर आपको कोई जूरूत है कि यहां ध्की हो göstky यहां यहां से हम डाइक अब मेरे पास में यहां देखूंगा जगह है कितनी बची यहां पर है टोटल स्पेस है मेरे पास चार फुट देस इंच अब मैं यहां पर दो फिट का दर्वाजा लगा तो एक फिट है यहां से मैं छोड़ देता हूँ सथ्ट्राइच अब देख हुआ तो छिके त्रैंज मैं यहां दिकन ट्रैंगी थो स्त्राइच श्त्राइच श्त्राइच यहसीम टेंगी देखी यह हूगै मीर जो यहां पर सोरी में रूम कढ दिया वग ने दोनों इसी रूम में ने लीक लिए मैंने को बाकी किछ जो है इनको करें को रि extent ठीक है मुझे शिरफ यहीं धित दर्वाजा लेना ठीक है तो इसका फेले में इरे दर्वाजा निका लिदंटाएं कि छलिए यंद़ और मैं इसको रोटेट करते आपको बता देता हूं ठीक है आंसे पूस्पूल होड़ी ये है मिरा अटैच्स वाथरूम प्षा दरुवाजां यहां से मैं इसको बना सकता हूं उसके बाद में चाहता हूं इस रूम से में ठीक है यहां लेंट इसको पहले मापते हैं हम इसको फाइफ फिट फाइफ फिट करते हैं फाइफ फिट और यहां से फिट से टू इंच का एक ठीक है और यहां से फिर सत्रा इंच ठीक है और यहां से फिर से सत्रा हिंच में आ लेता हूं और यहां से एक लाइन करता हूं साथ फिट हो टेकर जो दरौजा मुझे बनाना वो मैं में रतंसर दोस्तों तूलिए बात करते हैं इसको करते हैं फही IDE हो यहां से दर्वाजा दो है यह हो गया अठाइज बात्रों का हमारे स्ट बट्रवाच एस दिए यह यह नास हम वेंटिलेटर के लिए जगह भी बना सकते हैं तो चलिए अब बात करते हैं हमारे पास जो कीचन है कीचन के लिए जो हमारी जगह है उसके अंदर हम दर्वाजा कैसे लगाते हैं कीचन हमारी जगह देखने पहले टोटल लेंद कितनी है मेरे कहले से 8 फिट है या 10 फिट 8 तो मैं चाहरे दाट इंच यहां से मैं चाहरे जोटा है ओंट इंच करता हूं ठीक है फिर मैं यहां से चार अब हम now हाँ जो कि यह चार फिट का चोड़ेंगे यहां सी में फिर से लाइन लेता हूं यह से तीन फिट और फिट से तीन फिट ठीक है और लेंथ मैं से साथ फिट वे देता हूं ठीक है यह देखिए साथ फिट ठीक है आप चाहिए तुझके उपर तीन इंच और फिसे पंद्राइं ठीक है एक रेक्टेंगल यहां पर भी में प्रोग कर देता हूं ठीक है अब चलिए इनको भी हम निकाल देते हैं पूस्पूल क्मांड से ठीक है यहां से मैंने इसको लिया यह देखिए जो मेरा दरवाजा है वो यहां पर बनके एक दम बिल्कुल रेडी है अगर हम चाहिए तो यहां से खिकियां भी ड्रोग कर सकते हैं तो खिक्यां ड्रोग करने के लिए हम क्या करेंगा है यहां पर पहले मेसर मेंजरमेंट लेते हैं आप फिट है मेरे खल से 9 फिट जिसके अंदर 9 फिट क्यों यहां से 9 ठीक है यहां हम लेते हैं 15 इंच या 16 इंच 16 इंच फे एक मैं यह से लेता हूं 16 इंच फे ठीक है अब मैं यह से लेता हूं पर फेट के वपर फॉर नवर थीवित नहीं पोर टीक पर ने लेंगे लेंगे असे को मैं ट्रीशित फेले तम यहां से लेंगे ठीक है ठीक है ठीक है त्रीफिट और फिट मैं त्रीफिट की एक और त्रीफिट फिर फिर एक ठीक है यहां पर मैं एक जो है ट्रोकर देता हम विंडो इस विंडो को हम तोड़ा ओफ सेप देते हैं यांपी कि यहां से स्वरी इसका मौप सेट तो इंच की और उसके बाद यहां से पुस्फूल कमांड से में इसको ठीक है यह मैंने रिमूव कर दिया इसको अभी जो इसका बाहरी सर्फेस को में तोड़ा सा अंदर कर देता हूं यहां से ठीक है तो दोस्तों यह हो गया हमारा कीचन का जो विंडो का पॉर्शन है ठीक है यहां पर लग भग हमारा जो कीचन हो गया रेडी जो हमारे टू रोम सेट है वह हो गया अभी हमारा जो बचा है वह है सीधियां हमें इसके अंदर सीधियां कैसे लगाएं ठीक है घर के अंदर यहां पर मैं अब अब चाहें तो सीडिया भी यहां से लगास्ते हैं ठीक दोस्तो तो चलिएulfी मेरे पास यहां पर काFEMA लगानी बागी है तो वह हों कििए बाद में लगाएंगे अ और चलिए इसी वीडियो में खिड़कियां भी लगा देते हैं ठीए एक यहां पे और एक यहां पे दो खिड़कियां लगा देते हैं ठीए